एक और जहां Kolkata Rape Case की गुत्थी सुलझ नहीं रही है, वहीं आए दिन देश के कोने-कोने से ऐसी दरिंदगी की भरी खबरें आना जैसे आम बात हो गई है। कहाँ तो लगातार निर्भया के बाद महिलाएं खुलकर थोड़ा जी पाएंगी, आगे बढ़ पाएंगी, पर कोलकाता के आरजीकर मेडिकल कॉलेज में जो हुआ उसने तो महिला समाज को और पता नहीं कितने ही साल पीछे धकेल दिया। सुरक्षा के नाम पर चार दीवारों में कैद रहने को मजबूर कर दिया। Kolkata Case के बाद तो मानो ऐसा लग रहा है कि इन मामलों में और इजाफा हुआ है, पर अगर आपको भी ऐसा लग रहा है तो आप गलत हैं। अब Rape Case के मामले खबरों में आने लगे हैं, वरना भारत में Rape तीसरा सबसे आम अपराध है। 2021 की एनआरसीबी की रिपोर्ट को देखें तो उसमें दिया है कि भारत में प्रतिदिन औसतन छियासी Rape के मामले दर्ज होते हैं। यहाँ ध्यान रखिएगा कि ये मामले दर्ज होते हैं, वरना ऐसे तो कई अपराध रोज होते हैं। वहीं एनआरसीबी के अनुसार 2022 में इन मामलों में 4% की वृद्धि देखी गई है। ये तो पूरे साल का ब्यौरा है। आइए हम कोलकाता कांड के बाद आज तक के खबरों पर नजर डालते हैं, यानी 9 अगस्त से 21 अगस्त के बीच ऐसी कितनी घटनाएं हुई है, इस पे नजर डालते हैं। पहली घटना है महाराष्ट्र की। महाराष्ट्र के बदलापुर में 4 साल की दो बच्चियों के साथ उन्हीं के स्कूल के सफाई कर्मचारी ने दुष्कर्म किया। बच्चियां स्कूल जाने से डरने लगी। माता-पिता ने कारण पता किया तो असलियत सामने आई। इस वक्त आरोपी 21 अगस्त तक रिमांड में है। कोलकाता में जहां ट्रेनी डॉक्टर के साथ दुष्कर्म हुआ, वही ये दूसरी खबर उत्तराखंड के उधम सिंह नगर की है, जहां एक नर्स के साथ निर्ममता की गई, जहां उसके साथ पहले Rape किया गया फिर उसकी हत्या कर दी गई। इस घटना के आरोपी धर्मेंद्र को पुलिस गिरफ्तार कर चुकी है। वही ये तीसरी घटना भी उत्तराखंड की है, जहां देहरादून से एक 16 वर्षीय नाबालिग के साथ बस में दुष्कर्म का मामला सामने आया है, जहां 5 लोगों ने एक अकेली बच्ची के साथ दुष्कर्म किया। इस मामले में पुलिस ने बस कंडक्टर और ड्राइवर समेत 5 लोगों को गिरफ्तार किया है। घटना के बाद से लड़की की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है। ये चौथी घटना जोधपुर की है, जहां 3 साल की एक मासूम बच्ची के साथ पहले 45 वर्षीय हरीश नाम के व्यक्ति ने Rape किया, फिर उसे रास्ते किनारे छोड़ दिया। इस वक्त आरोपी पुलिस हिरासत में। कोलकाता की घटना के बाद जहां महिला सुरक्षा की आवाज बुलंदी से उठ रही है, वहीं ये पांचवी घटना यूपी के मुरादाबाद से है, जहां एक नर्स के साथ हुई दरिंदगी की घटना सामने आई है। यहां एवीएम अस्पताल के डॉक्टर शहनवाज ने एक नर्स को अपनी हवस का शिकार बनाया और कार्रवाई किए जाने पर जान से मारने की धमकी दी। राजधानी दिल्ली से Rape की खबर आना तो आम हो गई है। ये छठी खबर नॉर्थ दिल्ली की है, जहां 22 वर्षीय सूरज ने अपनी ही घर के किराएदार की 11 वर्षीय बेटी के साथ इस घिनौने काम को अंजाम दिया। जब लड़की के माता-पिता को इस बात का पता लगा तब सूरज और उसके पिता करतार सिंह ने उन्हें धमकी दी, जिसके बाद बाप बेटा दोनों को ही पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। ये 6 ऐसे मामले हैं जो कोलकाता कांड के बाद खबरों में आए हैं। ऐसे पता नहीं कितने ही मामले होंगे जो अभी तक दुनिया के सामने नहीं आए हैं।
और यहाँ ये ध्यान देने वाली बात है कि ये ज़्यादातर मामले नाबालिग छोटी बच्चियों के साथ अंजाम दिए गए हैं। निर्भया Rape Case के बाद देश को लगा था कि इन मामलों में कमी आएगी या फिर भारतीय कानून इन अपराधों के लिए कोई कठोर सजा लेके आएगा, पर आज हम वहां हैं जहां कोलकाता की एक घटना के बाद पूरा देश आक्रोश में है और प्रशासन के नाक के नीचे आए दिन ऐसी घटनाएं हुए जा रही है। एक वो समय था जब अरुणा शानबाग को इंसाफ नहीं मिला, उसने तो अपना हाल देख के इच्छा मृत्यु तक मांग ली। कठुआ की 8 साल की बच्ची को कोई नहीं भूल पाया और पिछले ही साल उज्जैन में 11 साल की बच्ची के साथ हुए अपराध ने देश को शर्मसार कर दिया। और कितना सहेंगे हम और कितने दिन छुप के चुप रह के जिएंगे हम? क्या इस दरिंदगी की सजा सिर्फ 20 साल के लिए जेल या फिर उम्र कैद ही है? कब इन घिनौने अपराधों को करने वालों को डर लगेगा? इन सारे सवालों को अपने साथ लिए रोज देश की बेटियां घर से बाहर निकलती है, इस डर के साथ कि कहीं हमारे साथ कोई अनहोनी ना हो जाए। कब अपने ही देश में अपने आप को सुरक्षित महसूस करेंगी महिलाएं? अगर है किसी के पास इस सवाल का जवाब तो कमेंट करके जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहे The News15. नमस्कार।